नमस्कार दोस्तों, मैं हूं navin kumar और आज की पहली कहानी दिल्ली की है। दिल्ली के सरिता विहार इलाके में एक कचरे के ढेर के पास एक बड़ा बैग और उसके साथ रखा पैक्ड कार्टून बॉक्स लोगों की नजर में आया। लेकिन इन चीजों ने ध्यान सिर्फ इसलिए नहीं खींचा कि वो वहां पड़ी थीं, बल्कि उनकी वजह से पूरे इलाके में फैली भयानक बदबू ने लोगों को परेशान कर दिया। आसपास के लोग हैरान थे और सोच रहे थे कि आखिर इन चीजों में ऐसा क्या हो सकता है जो इतनी दुर्गंध फैला रहा है। किसी ने हिम्मत जुटाकर पुलिस को खबर दी। कुछ ही मिनटों में दिल्ली पुलिस की टीम सरिता विहार के कचरे के ढेर पर पहुंच गई। पुलिस वालों ने पहले बैग और फिर बॉक्स को खोलने की कोशिश की। जैसे ही बैग का जिप खुला और बॉक्स का ढक्कन हटाया गया, कार्टून बॉक्स खोलते ही पुलिस को अंदर एक लड़की की लाश मिली। लेकिन यह कोई साधारण लाश नहीं थी। वह सात अलग अलग टुकड़ों में बंटी हुई थी। हाथ, पैर, सिर और गर्दन सब अलग अलग थे। इस दिल दहला देने वाले मंजर ने पुलिस टीम को सन्न कर दिया। लाश को तुरंत बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। पुलिस समझ गई थी कि यह मामला बेहद खौफनाक और पेचीदा है। जिस बेरहमी से लड़की के शरीर को टुकड़ों में काटा गया और बैग और बॉक्स में डालकर फेंका गया था, यह किसी पेशेवर या बेहद सोच समझकर की गई प्लानिंग का नतीजा लग रहा था। यह एक ब्लाइंड मर्डर था। कोई गवाह, कोई पहचान, कोई सुराग नहीं। पुलिस के सामने अब सबसे बड़ा सवाल था, यह लड़की कौन है और उसके साथ ऐसा घिनौना कांड क्यों और किसने किया? पुलिस के लिए पहला कदम मरने वाली लड़की की पहचान करना था, क्योंकि बिना उसकी पहचान के कातिल तक पहुंचना नामुमकिन था। लेकिन मुश्किल ये थी कि इलाके में किसी ने भी लड़की को पहचानने से इनकार कर दिया। पुलिस ने बैग और कार्टून की कहानी सबको बताई, यहां तक कि लड़की के कपड़े भी दिखाए, लेकिन कोई सुराग हाथ नहीं आया। न तो कोई लड़की को पहचानता था और न ही किसी ने उसे पहले कभी देखा था। इसके बाद पुलिस ने आसपास के इलाकों में गुमशुदा लोगों की लिस्ट खंगालनी शुरू की। हर केस को बारीकी से जांचा गया, लेकिन लड़की की पहचान से जुड़ा कोई नाम या तस्वीर मेल नहीं खा रहा था। इस जांच में कई दिन निकल गए और हर गुजरते दिन के साथ यह मामला और उलझता जा रहा था। अब पुलिस के पास यह मानने के अलावा कोई चारा नहीं था कि या तो लड़की किसी और इलाके की रहने वाली थी या फिर उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट ही दर्ज नहीं कराई गई थी। तफ्तीश के दौरान पुलिस को एक अहम सुराग मिला। जिस कार्टून बॉक्स में लड़की के शरीर के टुकड़े रखे गए थे, उस पर एक कुरियर कंपनी का पता छपा हुआ था। पुलिस को उम्मीद जगी कि यह पता उन्हें कातिल तक पहुंचने का कोई रास्ता दिखा सकता है। पुलिस की एक टीम तुरंत गुरुग्राम में उस कुरियर कंपनी के दफ्तर पहुंची। वहां कंपनी के अफसरों को कार्टून बॉक्स की तस्वीरें दिखाई गईं। इत्तेफाक से कंपनी के एक कर्मचारी ने बॉक्स को पहचान लिया। उसने बताया कि ऐसे बड़े बॉक्स उनके यहां एक कस्टमर ने यूएई से पार्सल बुक करवाने के लिए इस्तेमाल किए थे। कस्टमर का नाम था जावेद अख्तर। पुलिस के लिए यह नाम बहुत अहम हो गया, क्योंकि अब तक इस ब्लाइंड मर्डर में यही पहला सुराग था।
टीम ने तुरंत जावेद अख्तर की डिटेल्स खंगालनी शुरू की। यह जानना जरूरी था कि वह कौन है, कहाँ रहता है और उसका इस मामले से क्या ताल्लुक हो सकता है। पुलिस ने कुरियर वाले के बताए पते पर जावेद अख्तर के घर अलीगढ़ में दबिश दी। जावेद घर पर ही मिला और पुलिस द्वारा दिखाए गए कार्टून बॉक्स की तस्वीर को तुरंत पहचान लिया। उसने बताया कि तीन साल पहले उसने यूएई से अपनी जरूरत की चीजें मंगवाने के लिए ऐसे कई बड़े कार्टून बॉक्स इस्तेमाल किए थे। जावेद ने आगे बताया कि इन बॉक्सों में से कुछ उसने अपनी नौकरानी को दे दिए थे, जबकि बाकी बॉक्स उसने दिल्ली के शाहीन बाग स्थित अपने दूसरे मकान में रखवाए थे। दिलचस्प बात यह थी कि शाहीन बाग वाले मकान में जावेद ने कुछ लड़कों को किराए पर रहने दिया था। अब पुलिस का ध्यान उन किराएदार लड़कों पर गया। यह साफ था कि ये लड़के जांच में अहम हो सकते हैं। पुलिस ने जावेद से उनके बारे में पूरी जानकारी जुटानी शुरू कर दी ताकि उन तक जल्द से जल्द पहुंचा जा सके। पुलिस ने तुरंत दिल्ली के शाहीन बाग का रुख किया, क्योंकि जांच का सबसे बड़ा सुराग अब इसी मकान से मिलने की उम्मीद थी। सबसे पहले पुलिस जावेद अख्तर की नौकरानी के पास पहुंची। वहां कुछ खाली बॉक्स मिले, लेकिन कोई ठोस सुराग हाथ नहीं लगा। इसके बाद पुलिस जावेद के शाहीन बाग वाले मकान पर पहुंची, लेकिन मकान पर ताला लगा हुआ था। जांच में पता चला कि इस मकान में साजिद अली अंसारी नाम का शख्स अपनी पत्नी के साथ रहता था। साजिद पेशे से इंजीनियर था, लेकिन मकान पर ताला देखकर पुलिस का शक उसी पर गहरा गया। पुलिस ने आसपास के लोगों से साजिद और उसकी पत्नी के बारे में पूछताछ शुरू की। पता चला कि साजिद ने हाल ही में पड़ोसियों को बताया था कि वह यह मकान खाली करके जल्द ही कहीं और शिफ्ट होने वाला है। यह जानकारी पुलिस के लिए और भी चौंकाने वाली थी। अब पुलिस के सामने सवाल था, क्या साजिद और उसकी पत्नी का इस हत्या से कोई ताल्लुक है? और अगर हां, तो उन्होंने यह जुर्म क्यों किया? पुलिस ने साजिद की तलाश शुरू कर दी, क्योंकि यह मामला अब और पेचीदा होता जा रहा था। पुलिस की टीमें साजिद अली अंसारी की तलाश में जगह-जगह दबिश दे रही थीं और आखिरकार वह उनके शिकंजे में आ ही गया। गिरफ्तारी के बाद साजिद ने जो खुलासा किया, उसने पुलिस को भी हैरान कर दिया। साजिद ने बताया कि सात टुकड़ों में जिसकी लाश मिली थी वह और कोई नहीं बल्कि उसकी पत्नी जूही थी। उसने स्वीकार किया कि उसने ही अपनी पत्नी का बेरहमी से कत्ल किया था। साल 2015 के आसपास जूही के साथ साजिद ने लव मैरिज की थी। साजिद ने बताया कि उसका अपनी पत्नी जूही के साथ अक्सर झगड़ा होता था। झगड़े की दो मुख्य वजहें थीं। पहली, साजिद का किसी दूसरी लड़की के साथ संबंध है और दूसरी उसकी बेरोजगारी। जूही इन दोनों बातों को लेकर साजिद पर अक्सर ताने कसती और झगड़ती थी। यह स्थिति साजिद को सहन नहीं हो रही थी। उसने गुस्से और झल्लाहट में ऐसा खौफनाक कदम उठाया जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। घर में रोज रोज के झगड़ों और बेरोजगारी की वजह से परेशान साजिद अब पूरी तरह तंग आ चुका था। उस पर जूही की ताने और उपहास भरी बातें उसे और भी मानसिक तनाव में डाल चुकी थीं।
इसी गुस्से और फ्रस्ट्रेशन में उसने एक खौफनाक साजिश रच डाली। 20-21 जून की रात साजिद ने अपनी पत्नी जूही को गला दबाकर हत्या कर दी। अब घर में उसकी लाश पड़ी थी, लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल यह थी कि उसे ठिकाने कैसे लगाया जाए। साजिद को यह समझ में नहीं आ रहा था कि लाश को कहां और कैसे छिपाया जाए। कुछ देर सोचने के बाद साजिद ने अपने भाई इश्तियाक को फोन किया। उसने इश्तियाक को सब कुछ बताने का फैसला किया और उसे घर बुलाया। इश्तियाक ने जब पूरी कहानी सुनी तो वह हैरान रह गया, लेकिन साजिद के इस कदम से वह भी सहमत हो गया। अब दोनों मिलकर लाश को ठिकाने लगाने की साजिश में जुट गए। इसके बाद दोनों भाइयों ने मिलकर एक खौफनाक और बर्बर योजना बनाई। साजिद और इश्तियाक ने जूही की लाश को सात टुकड़ों में काट डाला। उसके शरीर को अलग अलग टुकड़ों में काटकर पॉलिथीन में पैक किया। फिर उन्होंने पहले से रखे गए जावेद के मंगाए कार्टून बॉक्स को उठाया और उसमें लाश के सारे टुकड़े भर दिए। पूरा काम निपटाने के बाद दोनों भाइयों ने मौका देखकर बॉक्स को सरिता विहार के पास एक कूड़ेदान में फेंक दिया। फिर वे वहां से बिना कोई निशान छोड़े फरार हो गए। इस साजिश को अंजाम देने के बाद दोनों को लगने लगा कि वे बच सकते हैं, लेकिन इस खतरनाक कदम का पुलिस के हाथों जल्द ही खुलासा हो जाना था। साजिद और इश्तियाक ने अपनी पूरी कोशिश की थी कि कोई सुराग न छूटे। उन्होंने जूही की लाश के सात टुकड़े करके उसे ठिकाने लगा दिया था और फिर घर को पूरी तरह से साफ किया था। खून के निशान तक मिटा दिए थे और कपड़े भी ठिकाने लगा दिए थे। साजिद को लगता था कि इस बर्बर हत्या के बाद वह पूरी तरह से बच जाएगा, लेकिन उसे नहीं पता था कि उस पार्सल बॉक्स ने उसकी पूरी साजिश को बेनकाब कर दिया। जावेद द्वारा मंगवाए गए बॉक्स से पुलिस ने साजिद तक पहुंचने की कड़ी खोजी। सबूत एक एक कर सामने आते गए और साजिद और इश्तियाक की यह खूनी साजिश आखिरकार खुल गई। दोनों आरोपी अब पुलिस की गिरफ्त में हैं और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। यह मामला एक बार फिर साबित करता है कि छिपाने की कोशिशें अक्सर और भी बड़ी मुसीबतों का कारण बन जाती हैं। आज की दूसरी कहानी मध्य प्रदेश के शहडोल की है। ये बात 2022 की है। शहडोल में एक थाना है, गोहपारू थाना। उनतीस जुलाई की दोपहर जब जिले के गोहपारू थाना टीआई दोपहर के वक्त थाने में बैठे पुराने मामलों की फाइल देख रहे थे, तभी उन्हें सोनटोला के जंगल में एक पेड़ से बंधा किसी युवक का रक्त रंजित शव पड़े होने की खबर मिली। मामला गंभीर था, इसलिए एसपी शहडोल प्रतीक कुमार और एडिशनल एसपी मुकेश वैश्य को घटना की सूचना देकर टीआई गोहपारू योगेंद्र सिंह परिहार तत्काल दलबल लेकर सोनटोला के जंगल के लिए रवाना हो गए। सोन नदी के पास से होकर अंदर जंगल खड़े एक सरई के पेड़ के तने से बंधे किसी 25-27 वर्षीय युवक की गर्दन बुरी तरह से काटी गई थी। युवक के दोनों हाथ पीछे की तरफ मोड़कर सरई के तने को घेर कर इस तरह से बांधे गए थे।
कि युवक का बचकर भागना तो दूर, वह ठीक से हिल ढुलकर अपना बचाव भी नहीं कर सकता था। युवक के पैंट की जिप खुली थी, इसके अलावा और अन्य वस्त्र भी अपनी जगह पर नहीं थे। इससे पुलिस सेवा का लंबा अनुभव रखने वाले टीआई श्री योगेंद्र सिंह परिहार समझ गए कि हत्या के इस मामले में किसी युवती का हाथ हो सकता है। संभव है कि युवक रंगरेलियां मनाने किसी युवती को लेकर जंगल में आया हो और इस दौरान पीछे से मौके पर आए युवती के परिजनों अथवा किसी दूसरे प्रेमी या पति ने युवक को रंगे हाथ पकड़कर उसकी हत्या कर दी हो। बहरहाल मौका वारदात के हालात मामले के सीधे सीधे हत्या का होने की तरफ इशारा कर रहे थे। इसलिए इन हालातों की जानकारी एसपी शहडोल को मिलने पर तुरंत एफएसएल की टीम मौके पर पहुंच गई। एफएसएल और गोहपारू थाना टीम ने मिलकर मौके से सुराग की तलाश करने के अलावा शव की तलाशी ली। पुलिस ने उनके पास से मिले सामान से उनकी पहचान की। जब पहचान हो गई तो पुलिस ने तुरंत उनके घर वालों को बुलाया। परिवार वालों के सामने शव का पंचनामा बनाया और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। अब शव की पहचान तो हो गई थी, लेकिन असली चुनौती थी कातिल तक पहुंचने की। गोहपारू थाने के टीआई श्री परिहार ने इस केस को सुलझाने के लिए सबसे पहले मृतक संदीप के मोबाइल की कॉल डिटेल्स निकालने की कोशिश शुरू की। इसके अलावा 28 जुलाई को जब संदीप घर से निकले थे, तब से लेकर उनका शव मिलने तक कौन कौन से मोबाइल नंबर उनके आसपास एक्टिव थे, ये सब जानने के लिए पुलिस ने काम तेज कर दिया। इससे पता लगाया जा सकेगा कि उस दिन संदीप ने किन किन लोगों से बात की थी और क्या कोई ऐसा व्यक्ति था जो लगातार उनके साथ था। इस जांच से पुलिस को कातिल तक पहुंचने का रास्ता साफ होगा। अब पुलिस यही कोशिश कर रही है कि जो भी छोटी छोटी कड़ियां हैं, उन्हें जोड़कर जल्द से जल्द इस हत्या का सच सामने लाया जाए। इस दौरान पुलिस ने मृतक संदीप के परिवार वालों के साथ साथ उसके चार खास दोस्तों से भी पूछताछ शुरू कर दी, ताकि कोई ठोस सुराग मिल सके। पूछताछ के दौरान यह बात सामने आई कि संदीप का शादी से पहले गोहपारू की सानिया सोनी के साथ गहरा प्रेम प्रसंग था। दोनों के बीच काफी करीबी रिश्ता था, लेकिन जब संदीप ने किसी और लड़की से शादी कर ली तो सानिया ने खुद को उससे दूर कर लिया। सानिया के इस रिश्ते और दूरी बनाने की वजह से पुलिस को शक हुआ कि क्या यह पुरानी दुश्मनी या भावनात्मक तनाव इस हत्या का कारण हो सकता है। अब पुलिस इस एंगल से भी जांच कर रही है कि क्या संदीप और सानिया के बीच बीते दिनों कोई विवाद हुआ था। गोहपारू की रहने वाली सानिया शहडोल के एक कॉलेज में पढ़ाई करती थी और इसके लिए वह रोजाना बस से शहडोल आना जाना करती थी। जब इस हत्या के पीछे प्रेम प्रसंग की बात सामने आई तो टीआई योगेंद्र सिंह परिहार को समझ आ गया कि इस पहेली का हल सानिया की जिंदगी से जुड़ा हो सकता है। पुलिस ने मृतक संदीप और सानिया दोनों के मोबाइल की लोकेशन चेक की। यह पता चला कि 28 जुलाई की दोपहर को सानिया का मोबाइल भी उसी जगह पर एक्टिव था जहां अगले दिन 29 जुलाई को संदीप की लाश मिली।
यही नहीं, जिस बस से सानिया कॉलेज के लिए शहडोल जाती थी, उसके ड्राइवर ने बताया कि उस दिन सानिया शहडोल नहीं गई थी, बल्कि सोन नदी के पास बस से उतर गई थी। हालांकि सानिया के कॉलेज से मिली जानकारी के अनुसार उसने उस दिन अपनी क्लास अटेंड की थी, लेकिन टीआई परिहार जानते थे कि यह सब हत्या को अंजाम देने के बाद भी किया जा सकता है। उन्होंने अपने संदेहों को मजबूत करते हुए एसपी शहडोल को जानकारी दी और सानिया को पूछताछ के लिए थाने बुला लिया। सानिया जब थाने पहुंची तो उसके चेहरे पर डर और पैरों में हल्की कंपन देखकर टीआई परिहार को यकीन हो गया कि उनका शक सही दिशा में जा रहा है। महिला पुलिस की मदद से जब सानिया से गहन पूछताछ की गई तो वह रो पड़ी। उसने कबूल किया, मैंने संदीप से सच्चा प्यार किया था, उसके साथ हर सही गलत बात मानी, लेकिन उसने मुझे धोखा देकर किसी और से शादी कर ली। सानिया ने आगे बताया, संदीप की शादी हो जाने के बाद मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन वह मुझसे शादी के बाद भी संबंध रखना चाहता था। यहां तक कि उसने मेरे घर आकर भी मुझे परेशान करना शुरू कर दिया था। दूरबीन लेकर मेरे घर की निगरानी करता था। जब मैं बाथरूम में नहाने जाती तब भी वह मुझे ताकता रहता। उसकी इन हरकतों ने मेरी जिंदगी को नरक बना दिया था। आखिरकार उसकी इन हरकतों से तंग आकर मैंने अफरोज द्वारा दिए गए चाकू से उसकी हत्या कर दी। सानिया के इस कबूलनामे ने पुलिस के शक को पूरी तरह सही साबित कर दिया। अब पुलिस अफरोज और सानिया के इस कृत्य के पीछे की पूरी साजिश का पर्दाफाश करने में जुट गई थी। कहानी में अफरोज का नाम आते ही टीआई गोहपारू श्री योगेंद्र सिंह परिहार ने तुरंत कार्रवाई करते हुए अपनी एक टीम को अनूपपुर जिले के कोतमा भेजा। वहां लहसुई कैंप वार्ड नंबर तेरह में रहने वाले तीस वर्षीय अफरोज पिता जहीरुद्दीन अंसारी को गिरफ्तार कर लिया। अफरोज के पास से हत्या में इस्तेमाल किया गया चाकू भी बरामद किया गया। इसके बाद सानिया और अफरोज दोनों को अदालत के रास्ते जेल भेज दिया गया। पूछताछ और सबूतों से पूरी घटना का सच सामने आ गया। यह स्पष्ट हो गया कि सानिया ने अपने प्रेमी संदीप उर्फ गोलू की गला रेतकर हत्या की थी। इस पूरी घटना का जड़ वह समय था जब गोहपारू के वार्ड नंबर पांच में रहने वाले संदीप का दिल सानिया पर आ गया था। सानिया पहली बार संदीप की नजरों में तब आई जब वह अपनी सहेली की बड़ी बहन की शादी में साड़ी पहनकर गई थी। संदीप उस पर दिल हार बैठा और दोनों के बीच प्यार का सिलसिला शुरू हो गया। उस वक्त सानिया महज दसवीं कक्षा में पढ़ती थी और संदीप उस पर ऐसा दीवाना हुआ कि उसने एक दूरबीन तक खरीद ली। दूरबीन की मदद से वह सानिया पर नजर रखता, यहां तक कि जब वह अपने घर के बाथरूम में नहा रही होती तब भी।
सानिया को यह सब पता था और अपने प्रेमी की यह दीवानगी उसे अच्छी भी लगती थी। धीरे धीरे दोनों के बीच का प्यार और गहरा होता गया। सानिया स्कूल खत्म कर शहडोल के कॉलेज में पढ़ाई के लिए जाने लगी। यह नया बदलाव दोनों के लिए और भी बेहतर साबित हुआ, क्योंकि अब उन्हें मिलने के ज्यादा मौके मिलने लगे। सानिया के कॉलेज जाने का बहाना बनता और संदीप भी उसके पीछे पीछे शहडोल पहुंच जाता। कई बार सानिया कॉलेज बंक कर संदीप के साथ पास के जंगलों में चली जाती, जहां दोनों प्यार के नए नए पन्ने लिखने लगे। सानिया और संदीप ने आपस में शादी करने का वादा किया था। इसी वादे पर भरोसा करके सानिया ने संदीप की हर ख्वाहिश पूरी की। लेकिन करीब एक साल पहले संदीप ने अचानक अपने घर वालों के दबाव में आकर किसी और लड़की से शादी कर ली। इस धोखे ने सानिया को अंदर तक तोड़कर रख दिया। उसने खुद को ठगा हुआ महसूस किया और अपनी जिंदगी को फिर से संभालने की कोशिश करने लगी। लेकिन संदीप का जुनून यहीं खत्म नहीं हुआ। सानिया जब भी अपनी जिंदगी को पटरी पर लाने की कोशिश करती, संदीप उसकी राह में आ जाता। वह उसे तंग करने और उसकी आज़ादी पर नजर रखने लगा। सानिया जब कॉलेज जाने के बहाने अपने नए प्रेमी अफरोज से मिलने की कोशिश करती, तो संदीप उसे रोकने के लिए रोज अपनी मोटरसाइकिल से उस बस का पीछा करता जिसमें सानिया शहडोल जाती थी। संदीप का पीछा करना और सानिया की हर गतिविधि पर नजर रखना न केवल सानिया के लिए बल्कि उसके नए प्रेमी अफरोज के लिए भी परेशानी का कारण बन गया था। अफरोज को सानिया से एकांत में मिलने का मौका नहीं मिलता था, क्योंकि संदीप हमेशा उनकी हरकतों पर नजर रखता था। एक दिन जब अफरोज ने सानिया से इस बारे में बात की तो सानिया ने बताया कि संदीप ने उसके कुछ अश्लील वीडियो और फोटो अपने मोबाइल में सेव कर रखे हैं। वह इन वीडियो और फोटो को वायरल करने की धमकी देकर उसे डराता था। यह सुनकर अफरोज गुस्से में बोला, अगर ऐसा है तो उसका कत्ल क्यों नहीं कर देती? हमेशा का डर खत्म हो जाएगा और हम दोनों आराम से अपनी जिंदगी जी सकेंगे। अफरोज की यह बात सानिया को सही लगी, क्योंकि वह जानती थी कि संदीप उसे आसानी से नहीं छोड़ेगा। वह बार बार मिलने का बहाना बनाकर उसे परेशान कर रहा था। आखिरकार सानिया ने संदीप की हत्या करने का मन बना लिया। अफरोज ने उसे एक चाकू दिया और पूरी योजना समझा दी, जिससे वह अकेले ही संदीप को खत्म कर सके। योजना के मुताबिक सानिया ने वह चाकू हमेशा अपने बैग में रखना शुरू कर दिया और सही मौके का इंतजार करने लगी। उसका इरादा पक्का था और उसने तय कर लिया था कि इस बार संदीप को उसका जुनून महंगा पड़ेगा। घटना 28 जुलाई की थी। उस दिन सानिया अपने कॉलेज शहडोल जाने के लिए बस में सवार हुई, लेकिन जब उसने देखा कि संदीप अपनी मोटरसाइकिल लेकर बस के पीछे पीछे आ रहा है, तो उसने अचानक सोन नदी के पास बस से उतरने का फैसला किया। यह देखकर संदीप भी अपनी बाइक से उसके पीछे पीछे वहां आ गया और उसके पास आकर रुक गया।
इस बार सानिया ने संदीप को देखकर गुस्सा जाहिर नहीं किया। उल्टा उसने नरमी दिखाई और उसे बातों में लगाकर सोन टोला के जंगल की ओर ले गई। यह वही जगह थी जहां दोनों पहले भी कई बार मिल चुके थे। जंगल में पहुंचकर सानिया उसे सरई के पेड़ के पास ले गई, जहां दोनों ने पहले भी कई बार अपने रिश्ते को गहराई दी थी। जैसे ही वे वहां पहुंचे, संदीप ने पुराने दिनों की तरह खुद को सहज महसूस किया। उसे लगा कि सानिया अब उसे फिर से अपना चुकी है। यही सोचकर उसने बिना कुछ सोचे समझे अपने कपड़े उतारने शुरू कर दिए। उसे नहीं पता था कि इस बार वह जिस पर भरोसा कर रहा है, वही उसकी जिंदगी का आखिरी सफर साबित होने वाला है। जंगल में सरई के पेड़ के पास पहुंचने के बाद संदीप पूरी तरह सानिया के इशारों पर था। सानिया ने उसे प्यार का एक नया तरीका सिखाने का बहाना किया और कहा, आज मैं तुम्हें कुछ नया अनुभव कराऊंगी, बस तुम मुझ पर भरोसा करो। संदीप, जो सानिया के इशारों पर नाचने के लिए हमेशा तैयार रहता था, उसके कहे पर सहमति जताते हुए चुपचाप अपने हाथ पीछे कर लेता है। सानिया ने तुरंत मौका पकड़ा और बड़ी चतुराई से संदीप के दोनों हाथ मजबूती से बांध दिए, ताकि वह अपनी जगह से हिल भी न सके। संदीप को पूरी तरह से पकड़े हुए सानिया ने अचानक अपने बैग से चाकू निकाला और पागलों की तरह संदीप पर वार करना शुरू कर दिया। चूंकि संदीप के दोनों हाथ पेड़ से बंधे थे, वह न तो बचाव कर सका और न ही भागने की कोशिश कर पाया। सानिया ने एक एक वार उसे पूरे जोश के साथ किया और अंत में उसका गला रेत दिया। संदीप की मौत के बाद सानिया ने धीरे धीरे अपने खून से कपड़े बदले और जंगल से बाहर निकलते हुए सीधे शहडोल के कॉलेज चली गई। उसे पूरा यकीन था कि संदीप की लाश को जंगली जानवर खा जाएंगे और किसी को उसकी मौत का पता नहीं चलेगा। लेकिन अगले दिन ही संदीप की लाश जंगल में मिली। पुलिस ने मामले की गंभीरता से जांच शुरू की और 48 घंटे के भीतर टीआई योगेंद्र सिंह परिहार की टीम ने सानिया और उसके प्रेमी अफरोज को सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। उनके बीच के रिश्ते और सानिया द्वारा की गई हत्या का सारा सच सामने आ गया। संदीप की हत्या के बाद सानिया को लगा था कि उसने अपनी परेशानियों का हल निकाल लिया है, लेकिन उसे यह नहीं पता था कि सच्चाई आखिरकार सामने आ ही जाएगी। पुलिस की तेज जांच ने उसकी पूरी योजना को नाकाम कर दिया और उसे और उसके प्रेमी अफरोज को गिरफ्तार कर लिया गया। सानिया को यह एहसास हुआ कि एक झूठ और हिंसा से असलियत को छुपाया नहीं जा सकता। अंत में न केवल उसकी जिंदगी बर्बाद हुई, बल्कि उसने दूसरों की जिंदगी भी तहस नहस कर दी थी। इस घटना से यह सीखने को मिलता है कि किसी भी समस्या का समाधान हिंसा या क्रूरता नहीं हो सकता। प्यार और रिश्ते किसी भी कीमत पर आत्मसम्मान और सम्मान के हकदार होते हैं। बदला या गुस्सा कभी भी एक इंसान की सच्चाई को छुपा नहीं सकते।
इस कहानी से यह संदेश मिलता है कि हमें अपने गुस्से और निराशा को संयमित तरीके से निपटाना चाहिए और किसी भी विवाद को शांतिपूर्वक सुलझाने की कोशिश करनी चाहिए। हिंसा केवल जख्म देती है और इसका कोई भी सकारात्मक परिणाम नहीं होता। हमारा उद्देश्य है कि लोग इन कहानियों से सीख लें और ऐसे रास्तों पर चलने से बचें, अपनों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। यह कहानी एक चेतावनी है ताकि हम सब मिलकर अपने समाज को बेहतर बना सकें। इसी तरह की सच्ची घटनाओं और सीखों के साथ मैं फिर लौटूंगा। तब तक के लिए सुरक्षित रहे, सतर्क रहे और ध्यान रखें कि किसी भी संदिग्ध स्थिति में सही कदम उठाना कितना जरूरी है।